Hello dosto, स्वागत है आपको हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि आपको पता है fitter theory का फुल course चल रहा है हमारे चैनल पे, तो उसी के अंतर्गत ये हमारा जो लेक्चर है ये लेक्चर नंबर 39, ठीक है। इसके पहले 38 लेक्चर्स हो चुके हैं, कंप्लीट हो चुके हैं। और अगर आप किसी भी comptetion, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए ये fitter theory का फुल course चलाया जा रहा है। साथ ही साथ अगर आपका सेकेंड ईयर का एग्जाम होने वाला है, ठीक है, जैसा कि आपको मैंने पहले बताया कि सेकेंड ईयर वालों का नवंबर में एग्जाम का जो है फर्स्ट वीक का वो डीजीटी की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है, तो वो लोग भी यहाँ से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप प्रीवियस लेक्चर्स देखना चाहते हैं, यानी कि पिछले 38 लेक्चर आप देखना चाहते हैं, 38 लेक्चर आप देखना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा fitter theory full course, ठीक है, इस नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो आप जाके वहाँ से जो पुराने लेक्चर्स हैं उसको देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है fitter टेक, ठीक है, स्पेशली fitter वालों के लिए ये ग्रुप बनाया गया है। सभी जो यहाँ पे मेंबर्स हैं वो fitter के जुड़े हुए हैं, 200 से अधिक मेंबर हो चुके हैं इस ग्रुप में। तो यहाँ पे जो क्विज ऑर्गेनाइज होता है, ठीक है, उस क्विज में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपनी क्षमता को पहचान सकते हैं कि कितने प्रश्नों को आप सही कर पा रहे हैं। और साथ ही अगर 200 लोग क्विज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या 100 लोग क्विज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उसमें आपका रैंक कितना आ रहा है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें आपको ज़रूर कर लेनी है। अब आइए बढ़ते हैं हम लोग अपने आज के टॉपिक की तरफ कि जो चैप्टर हम लोग शुरू कर रहे हैं वो आज हमारा चैप्टर क्या है, वो है हमारा चैप्टर सतह परिष्करण यानी कि Surface Finish, ठीक है। अब देखिए किसी भी इंडस्ट्री में कोई भी मशीन बनाई जाती है, कोई भी मशीन अगर बनाई जाती है तो वहाँ पर हमको क्या होती है, Surface Finish की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो अगर मतलब बना भी सकते हैं, नहीं भी बना सकते, लेकिन कुछ पार्ट ऐसे होते हैं किसी भी मशीन के या किसी भी इंजन के जहां पर हमको Surface Finish चाहिए ही, यानी कि उसकी सतह पर हमको अच्छी फिनिश चाहिए ही। जैसे अगर हम बात करें कि एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, एग्जाम्पल की अगर मैं बात करता हूं तो आपका सिलेंडर होता है, अगर आप किसी भी मशीन में चलती है, यानी कि किसी भी कार हो गया, ट्रक हो गया, बाइक हो गया, उसमें एक इंजन होता है, इंजन में सिल-, सिलेंडर और पिस्टन अरेंजमेंट होता है, ठीक है। पिस्टन को मैं थोड़ा सा चौड़ा बना दे रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से पिस्टन यहाँ से जुड़ा हुआ था है कनेक्टिंग रॉड से। अब देखिए अगर ये पिस्टन की जो सतह है, पिस्टन की जो बाहरी सतह है, इस पे अच्छी फिनिशिंग नहीं होगी, अगर इस पे रफनेस रहेगी तो ये जो पिस्टन है सिलेंडर में चलेगा तो, लेकिन पूरा सिलेंडर की जो अंदर की सतह है उसको भी काट देगा और हमारा जो ये इंजन सिलेंडर का अरेंजमेंट है ये खराब हो जाएगा। तो ऐसी सतहों पर Surface Finish जो है आवश्यक होती है, यही होता है हमारा Surface Finish, ठीक है। अब Surface Finish को समझने के लिए आपको कुछ चीज़ें समझनी, यानी कि Surface Finish की डिफिनीशन एक तरह से मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, कि Surface Finish कहते किससे हैं।
किसी पार्ट पर, किसी पार्ट पर रफनेस, रफनेस और स्मूथनेस, ठीक है, रफनेस और स्मूथनेस के संबंध को, ठीक है, के संबंध को Surface Finish कहते हैं, Surface Finish कहते हैं, ठीक है। अब, अब देखिए Surface Finish को व्यक्त करने के लिए संबंध बहुत जरूरी है, किसमें, रफनेस में और स्मूथनेस में। जैसे, जैसे देखिए मेरे पास एक ये, ए, कोई कॉपी है, ठीक है, ये कॉपी है। तो देखिए अगर हम बात करें इस कॉपी की सतह की और इस जो हमारा वाइट बोर्ड है इसकी सतह की, तो इसमें से रफ कौन होगा, इसमें से रफ होगा हमारा जो कॉपी का सतह है, आप हाथ करेंगे तो ऐसे लगेगा। और जो इसकी अपेक्षा ये जो है वाइट बोर्ड की सतह क्या हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी। लेकिन अगर हम वाइट बोर्ड की सतह से भी स्मूथ कोई सतह ले लें, यानी कि जितना इस पे फिनिशिंग है इससे ज़्यादा फिनिशिंग की भी कोई सतह ले लें, तो उस सतह की अपेक्षा जो हमारी ये वाइट बोर्ड की सतह ये हमको क्या लगेगी, ये खुरदुरी लगेगी। इसी तरह से अगर हमारी ये कॉपी है, हम इसकी तुलना या इसका संबंध किसी ऐसे पार्ट से करें जो इससे अधिक खुरदुरा है। सम-, समझिए बात को कि संबंध यहाँ पे हमको समझना है, यानी कि कोई सतह, कोई सतह को हम स्मूथ और रफ कैसे कहेंगे जब हम उसकी तुलना किसी से करेंगे, ठीक है। जैसे अगर ये कॉपी है, कॉपी, कॉपी का पेज है और ये बोर्ड है, इन दोनों की तुलना करें तो इन दोनों में स्मूथ कौन है, हमारी बोर्ड की सतह है। कॉपी की सतह हमको क्या लगेगी, खुरदुरी लगेगी। और इसी तरह से हम कॉपी की जो तुलना है किसी अन्य पदार्थ से करें, ठीक है, जो कि इसके अपेक्षा खुरदुरा है, ठीक है, यानी कि जिसकी सतह जो है बिल्कुल फिनिश नहीं है। कोई भी आप पार्ट ले लीजिए, मेरे पास अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, कोई भी पार्ट आप ले लीजिए, तो उसकी सतह की अपेक्षा जो कॉपी की सतह क्या है, स्मूथ हो जाएगी, यानी कि सरफेस फिनिश हो जाएगी। तो देखिए जब इससे तुलना कर रहे थे तो ये सतह क्या थी, खुरदुरी थी, लेकिन किसी अन्य खुरदुरी सतह से तुलना कर रहे हैं तो ये सतह हमको क्या लगने लगी, स्मूथ लगने लगी। तो किसी भी जो सतह को आप फिनिश कैसे कहेंगे, फिनिश कहेंगे या खुरदुरा कहेंगे या स्मूथ कहेंगे, वो किस आधार पर कहेंगे, वो आप कहेंगे तुलना के आधार पर। जब किसी दूसरे पार्ट से उसकी तुलना करेंगे तभी आप बता पाएंगे कि हाँ भैया ये स्मूथ है और ये सतह खुरदुरी है। कोई एक पार्टिकुलर अगर आपको जवाब दे दिया जाए तो आप उसको नहीं बता सकते कि ये स्मूथ है कि ये खुरदुरी है, ठीक है। मान लीजिए कोई आपको एक, एक पार्ट दे दिया गया, ध्यान से समझिए, एक पार्ट आपको दे दिया गया और आपसे कहा गया कि बताइए ये स्मूथ है कि मतलब खुरदुरा है, स्मूथ है कि रफ है। तो आपने उसको छुआ और कहा कि भैया हाँ ये तो स्मूथ है, लेकिन हमने क्या किया, फिर आपको दूसरा पार्ट दे दिया, फिर आपको क्या कर दिया, दूसरा पार्ट दे दिया उससे भी ज़्यादा Surface Finish का। तो अब दोनों पार्ट आप हाथ में लेंगे तो अब मैं आपसे पूछूंगा कि बताइए कौन सी, किसकी Surface Finish अधिक है, कौन सा स्मूथ है। तो जो मैंने आपको बाद में पार्ट दिया जिसकी Surface Finish अच्छी है, आप कहेंगे कि ये वाला ज़्यादा स्मूथ है और ये वाला खुरदुरा है। तो पहले आपने उसको स्मूथ बताया था, लेकिन बाद में वो क्या हो गया, खुरदुरा हो गया। तो यही कहा गया है कि किसी पार्ट पर रफनेस और स्मूथनेस के जो संबंध होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं Surface Finish. ठीक है, तो ये, अ, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए आगे बढ़ते हैं। हेडिंग डाल लीजिए terms use in Surface Finish. Terms जो हैं आपको जो Surface Finish में उपयोग होते हैं ये आपको समझने बहुत ज़रूरी है। तो हेडिंग डाल लीजिए terms use in Surface Finish. Figure के माध्यम से हम लोग समझेंगे जो फिगर मैंने बनाया हुआ है। Terms use in Surface Finish, ठीक है। पहला जो टर्म लिखिए वो क्या है, रफनेस। ठीक है, समझते जाइएगा, जो चीज़ इंपॉर्टेंट होगी वो मैं आपको बताऊंगा। रफनेस, ठीक है, रफनेस में इसकी डिफिनीशन लिखिए, रफनेस में लिखिए जब हम, जब हम किसी जॉब पर, किसी जॉब पर ऑपरेशन करते हैं तो ऑपरेशन करते हैं तो अनियमितताएं बनती हैं। अनियमितताएं मतलब कोई अलग, जैसे लाइन हो गया, कोई स्क्रैच हो गया। देखिए जैसे मैंने इस सतह की फिनिशिंग हुई है, आप रेती से भी अगर कोई जो फाइल, फाइलिंग भी करेंगे तो सतह पर देखिए लाइनें बनती हैं, तो वो क्या है, वो अनियमितता है। तो जब स-, किसी जॉब पर कोई ऑपरेशन करते हैं तो अनियमितताएं बनती हैं और वही हमारा क्या कहलाता है, स्मूथ, वही हमारा रफनेस कहलाता है, वही रफनेस कहलाता है। ठीक है, दूसरा लिखिए, दूसरा जो टर्म है वो लिखिए फिनिश, फिनिशिंग। ठीक है, बहुत ही छोटे-छोटे टर्म है, आप इनको एक नोट्स में लिखेंगे तो आपको भी चीज़ें समझ में आएंगी और आपका नोट्स भी दिखने में अच्छा लगेगा। फिनिशिंग में क्या लिखिए, फिनिशिंग में है अनियमितता ना हो। ठीक है, अनियमितता ना हो तो उस सतह को हम लोग क्या कहेंगे, उस सतह को हम लोग कहेंगे फिनिश सरफेस। तीसरा लिखिए हिल्स एंड वैलीज, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, hills and valleys, hills and valleys यानी कि सतह पर, किसी भी सतह पर उस पर क्या है, अनियमितता है, यानी कि स्क्रैच है, लाइनें हैं, कोई भी है, कुछ भी है, तो जो उसमें उठा हुआ पार्ट रहता है, ठीक है, यानी कि उठा हुआ पार्ट क्या कहलाता है, हिल्स, ठीक है, और दबा हुआ पार्ट क्या कहलाता है, वैलीज, ठीक है, दबा हुआ पार्ट क्या कहलाता है, वैली, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे जो है आपको दिखाया है, तो देखिए यहाँ पे कुछ ये दबा हुआ पार्ट है, ये देखिए ये सभी क्या है, ये सभी दबे हुए पार्ट हैं, और ये सभी जो पार्ट हैं ये क्या है, ये उठे हुए हैं। तो इन पार्ट्स को हम लोग क्या बोलेंगे, इन पार्ट्स को बोलेंगे हम लोग हिल्स, ठीक है। और ये जो दबा हुआ पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वैली, ठीक है। तो यही आपसे पूछता है कि किसी भी अगर जॉब में अनियमितता है तो उसमें उठा हुआ पार्ट क्या कहलाता है या दबा हुआ पार्ट क्या कहलाता है, तो हिल्स एंड वैलीज कहलाता है। अगला जो है लिखिए वेवीनेस, ठीक है। अगला जो टर्म है वो है वेवीनेस। ध्यान से इन सभी चीज़ों को समझिए, यहाँ से प्रश्न बनते हैं, ठीक है। और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, थोड़ा सा टफ चैप्टर भी है, बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है। तो चौथा लिखिए वेवीनेस, ठीक है, इंग्लिश में लिख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसकी डिफिनीशन पहले लिख लीजिए, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ। किसी जॉब की सरफेस पर, किसी जॉब की सरफेस पर रफनेस की अपेक्षा, ठीक है, रफनेस की अपेक्षा अधिक चौड़ी, रफनेस की अपेक्षा अधिक चौड़ी विषमताओं, ठीक है, अधिक चौड़ी विषमताओं को क्या कहते हैं, अधिक चौड़ी विषमताओं को वेवीनेस कहते हैं। अभी मैं समझा रहा हूं, परेशान मत होइए, वेवीनेस कहते हैं, ठीक है। देखिए मान लीजिए क्या है, अनियमितता है, ठीक है, स्क्रैच है, लाइन है। तो अगर आपने प्रैक्टिकल के भी किसी चीज़ का किया होगा तो वहाँ पे क्या होता है कि जैसे मान लीजिए किसी चीज़ की हम फिनिशिंग करते हैं इस तरीके से, ठीक है, किसी चीज़ की हम फिनिशिंग कैसे करते हैं, किसी चीज़ की फिनिशिंग हम इस तरीके से करते हैं, तो देखिए बीच का कभी-कभी पार्ट एकदम चिकना हो जाता है, ठीक है, और फिर उसके बाद लाइनें लाइनें होती हैं। आप ध्यान से ये चीज़ें प्रैक्टिकल वाली हैं, ठीक है, यानी कि बीच का पार्ट कुछ जगह पे एकदम चिकना हो जाएगा, एकदम फिनिश हो जाएगा, बाकी क्या रहेगी, अनियमितताएं जो है समान दूरी पर रहेंगी, ठीक है। तो जो वही चौड़ी विषमता होती है, यानी कि रफनेस के पीछे, यानी कि मान लीजिए ऐसे कई कई लाइन है लेकिन कहीं पर बीच का पार्ट हमारा एकदम चिकना है, तो चौड़ी जो देखिए यहाँ पे लिखा है रफनेस की अपेक्षा अधिक चौड़ी विषमता को हम लोग क्या कहते हैं, अधिक चौड़ी विषमता को हम लोग कहते हैं वेवीनेस। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पे क्या बनाई हुई है, लाइनें बनाई हुई हैं, लेकिन अगर आप ये वाला पार्ट देखें तो ये क्या है, अधिक चौड़ा है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं वेवीनेस, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं वेवीनेस। अगला जो है टर्म, अगला टर्म लिखिए फ्लाज, ठीक है।
अगला जो टर्म Surface Finish में उपयोग होता है उसे हम लोग कहते हैं फ्लाज, ठीक है। फ्लाज हेडिंग डाल लीजिए। अब देखिए फ्लाज क्या है, फ्लाज का डिफिनीशन लिखिए। जब किसी, जब किसी जॉब पर या सतह पर अनियमितता, अनियमितता कहीं कहीं पर हो, ठीक है, अनियमितता कहीं कहीं पर हो, ठीक है, जब किसी जॉब या सतह पर अनियमितता कहीं कहीं पर हो या किसी एक स्थान पर हो, कहीं कहीं पर हो या किसी एक स्थान पर हो, किसी एक स्थान पर हो, तो उसे क्या कहते हैं, उसे फ्लाज कहते हैं, उसे फ्लाज कहते हैं। इसका इंग्लिश में भी लिख लीजिए, flaws, F L A W S. ध्यान से समझिएगा, जैसे आप लोग fitter के स्टूडेंट हैं, ठीक है, आपने क्या बनाया, एक जॉब बनाया, बहुत ही अच्छा फिनिशिंग करके जॉब बनाया, लेकिन वो जॉब आपके जो दोस्त है उसको पसंद नहीं आया। उसको क्या लगा कि भैया इनको 20 में 20 मिल जाएगा और हमको क्या मिल जाएगा, हमको उन्नीस नंबर मिलेगा, ठीक है। तो उसने क्या किया, आपने जो जॉब फिनिश किया हुआ था वो कुछ तो कर सकता था नहीं, क्योंकि आपने अच्छा जॉब बनाया है, तो आपको जाहिर सी बात है अगर टीचर के पास आप लेके जाएँगे चेकिंग कराने तो आपको 20 में 20 मिलेगा। लेकिन आपका दोस्त ये चाह रहा था कि आपको 20 में 20 ना मिले, ठीक है, वो कमीना टाइप का दोस्त था, ठीक है, आपको 20 में 20 ना मिले। तो उसने क्या किया, एक चुपके से क्या उठाया, एक पंच उठाया और हैमर उठाया, और आपकी जो जॉब है उसमें ऐसे धीरे से वो पंच और हैमर से उसने निशान लगा दिया, ठीक है, और आपने वो निशान नहीं देखा। या उसने क्या किया, उसने स्क्राइबर लिया और आपकी सतह को ऐसे खुरच दिया, ठीक है, यानी कि पूरी सतह तो फिनिश है लेकिन वहाँ पे जो अनियमितता है, यानी कि ये पंच का निशान है या जो स्क्रैचिंग है किसी एक जगह पर है या एक दो कहीं कहीं पर है, तो वो जो अनियमितता होती है उसको क्या कहेंगे, फ्लाज। यानी कि पूरी सतह आपने बहुत अच्छे से फिनिश की है, लेकिन उसने क्या किया, एक जगह पंच मार दिया ताकि आपको 20 में 20 ना मिले, 19 मिले, या उसने स्क्रैच मार दिया कोई, तो वहाँ पे उस जो अनियमितता रहेगी, यानी कि पूरी सतह आपकी फिनिश है लेकिन वो अनियमित, अनियमितता कहीं एक जगह पर है या एक दो जगह कहीं कहीं पर है, तो उस अनियमितता को क्या कहते हैं, उस अनियमितता को कहते हैं फ्लाज। पूरी सतह फिनिश, कहीं एक जगह पर अनियमितता, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लाज।
अगला देखिए, अगला जो टर्म है वो आप लिखिए ले, ठीक है। Surface Finish से जो अगला टर्म है जो बहुत ज़्यादा उपयोग होता है वो है ले। अब ले क्या है, तो देखिए जब भी हम लोग कोई लोग फिनिशिंग करते हैं तो फिनिशिंग करने की एक दिशा होती है, ठीक है, समझ रहे हैं आप बात को। अभी मैं एग्जाम्पल से जितने तरह की ले होती हैं सब आपको समझाऊंगा, पहले आप ध्यान से सुनिए कि जो ले होती है क्या होती है, फिनिशिंग करने की एक दिशा होती है, वही हमारी क्या कहलाती है, वही कहलाती है ले। तो आप लोग अगला टर्म में जो अगला हेडिंग डालेंगे वो क्या डालेंगे, वो डालेंगे ले, ठीक है। और ले में लिखिए, इसका डेफिनेशन लिखिए, किसी जॉब की सरफेस पर, किसी जॉब की सरफेस पर जिस दिशा में, ठीक है, जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है, जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है उसे ले कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, उसे ले कहते हैं, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, अभी मैं आपको इतना अच्छे से समझाऊंगा कि आपको सभी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। पहली बात आप समझिए, किसी जॉब की सरफेस पर जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है उसे ले कहते हैं। अब आप यहाँ पे नीचे लिखिए, नीचे आप लिखिए इसको, ठीक है, इसको निम्नलिखित चिन्हों के द्वारा, इसको यहाँ पे आप लिख लीजिए बी आई एस में, ठीक है, यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड में निम्नलिखित चिन्हों द्वारा प्रदर्शित करते हैं। निम्नलिखित चिन्हों द्वारा, निम्नलिखित चिन्हों द्वारा प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पे एक तरफ आप लिखेंगे चिन्ह और उसका क्या मतलब होता है ये लिखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं चिन्ह बना देता हूँ, ध्यान से ये सभी चिन्ह लिखिए, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिए समांतर ले के लिए, समांतर ले के लिए, ठीक है। अब देखिए, अब आपको समझ में आएगा। देखिए मैंने ले आपको क्या बताया, किसी जॉब की सरफेस पर जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं ले। तो ये अगर बराबर का साइन है तो इसका मतलब कि उस सतह पर फिनिशिंग कैसे की गई है, उस जॉब के समांतर। मान लीजिए हमारे पास ये कोई वर्गाकार जॉब है, ठीक है। और हमने जो है इस पे फाइलिंग की है, वो कैसे की है ध्यान से समझिएगा। हमने जो इस पे फाइलिंग की है कैसे की है, इस जॉब के समानांतर, यानी कि मान लीजिए फाइल हमने पकड़ लिया और हमने फाइल जो है ऐसे ऐसे चलाई है, समझ रहे हैं आप, फाइल कैसे चलाई है, फाइल ऐसे ऐसे चलाई है। तो देखिए जॉब के समांतर हो गया ना। तो ये अगर चिन्ह बना है तो इसका मतलब जो भी इस पे सतह परिष्करण प्रोसेस हुआ है, सरफेस फिनिशिंग का प्रोसेस हुआ है, वो किस डायरेक्शन में किया गया है, तो जॉब के समानांतर, जॉब के समांतर क्या किया गया है, सरफेस फिनिशिंग का प्रोसेस किया गया है। अगला सिंबल देखिए, अगला सिंबल है ये वाला, इसमें लिखा है लंबवत ले के लिए, लंबवत ले के लिए। अब लंबवत से क्या मतलब है कि इस जॉब, जो जॉब है हमारा, इसके हम लोग क्या करें, परपेंडिकुलर में क्या करें, कोई भी फिनिशिंग ऑपरेशन करें। जैसे मान लीजिए फाइलिंग का ही हम लोग कोई भी मशीनिंग ऑपरेशन हो सकता है, लेकिन फाइलिंग मुझे बताने में आसानी हो रही है इसलिए मैं उसको बता रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए ये अगर सिंबल बना दिया तो इसका मतलब क्या है, जो इस पर फिनिशिंग ऑपरेशन हुआ है, यानी कि जो फिनिशिंग इस जॉब की की गई है वो इसकी सतह के लंबवत की गई है। यानी कि अब हम लोग फाइलिंग कैसे करेंगे, अब हम लोग फाइलिंग अगर ऐसे करेंगे तो ये कौन सी ले हो जाएगी, ये लंबवत ले हो जाएगी। तीसरा जो लिखिए वो क्या है, तीसरा लिखिए क्रॉस में बनी ले, तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ, यहाँ पे देखिए तीसरा क्या है, क्रॉस में बनी ले, ठीक है, क्रॉस में बनी ले। अब क्रॉस में बनी ले, ले से क्या मतलब है, ना समानांतर में करेंगे ना लंबवत में करेंगे, कैसे करेंगे, क्रॉस डायरेक्शन में, यानी कि ऐसे डायगोनल डायरेक्शन में, क्रॉस डायरेक्शन में, यानी कि फाइलिंग हम कैसे चलाएं, जैसा कि नॉर्मली हम लोग वर्कशॉप में चलाते हैं। अगर आपने प्रैक्टिकल किया होगा तो हम लोग कैसी फाइलिंग चलाते हैं, क्रॉस में ही चलाते हैं। तो अगर हम फाइलिंग क्या करें, इस डायरेक्शन में, क्रॉस डायरेक्शन में करें, तो उस सिंबल को हम कैसे व्यक्त करेंगे, उस सिंबल को हम एक्स से व्यक्त करेंगे। अगला सिंबल लिखिए, अगला सिंबल है सेंटर से संबंधित गोलाई में। अगला जो है सेंटर से संबंधित, सेंटर से संबंधित गोलाई में, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए फाइलिंग हटा देते हैं, अब हमको करनी है इसकी सैंडिंग, ठीक है, जिसको हम लोग सरेस कागज बोलते हैं। तो सरेस कागज हमने कैसे लिया, सेंटर से संबंधित गोलाई में, यानी कि ये सेंटर हमने ले लिया, सरेस कागज हमने ऐसे पकड़ लिया और इसको हम सेंटर से संबंधित गोलाई में ऐसे ऐसे अगर हम फिनिशिंग कर रहे हैं, आप बात को समझ रहे हैं कि नहीं। हमने यहाँ पे सरेस कागज रखा और ऐसे ऐसे क्या किया, फिनिशिंग करते हुए चले गए। तो इस तरह की फिनिशिंग को हम किससे व्यक्त करेंगे, सी से व्यक्त करेंगे। आर से लिखिए सेंटर से त्रिज्या संबंधित ले, सेंटर से त्रिज्या संबंधित ले, त्रिज्या संबंधित ले, ठीक है। अब इसका क्या मतलब हुआ देख लीजिए। मान लीजिए कोई गोला होता है तो ये उसका सेंटर होता है। अब इसकी त्रिज्या क्या होगी, यहाँ से अगर हम परिधि तक की दूरी माप लें तो वही उसकी त्रिज्या हो जाएगी। तो ध्यान से समझिएगा, प्रस्तुत करें, सेंटर से त्रिज्या संबंधित ले, यानी कि हमने क्या किया, यहाँ पे फाइल, यहाँ पे बीच में फाइल रखा, कोई भी हमारे पास जॉब है तो हमने क्या किया, बीच में फाइल रखा और उसके बाद ऐसे ऐसे जिस भी डायरेक्शन में ऐसे ऐसे, ठीक है। तो अगर हमने इस तरीके से फिनिशिंग किया है, आप समझ रहे हैं ना, यहाँ पे बीच में हमने फाइल रखा, उसके बाद ऐसे त्रिज्यीय डायरेक्शन में बाहर की तरफ, ऐसे सेंटर से बाहर की तरफ, सेंटर से बाहर की तरफ त्रिज्यीय डायरेक्शन में इस तरीके से अगर हम क्या किया है, फिनिशिंग किया है, तो उसे हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, आर से। और जो चीज़ें मैं समझा रहा हूँ अभी जब हम लोग प्रतीक के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि सरफेस फिनिशिंग में जो चिन्ह उपयोग होते हैं, अभी जब हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पे इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग होगा। तो ध्यान से सभी चीज़ों को समझ के चलिएगा अभी शुरू से, नहीं तो बाद की बाद की जो एक भी चीज़ है वो समझ में आपको नहीं आएगी, ठीक है। तो आर से क्या है, सेंटर से संबंधित ले। आपसे प्रश्न पूछेगा आर क्या प्रदर्शित करता है, भैया ले की अगर सरफेस फिनिश में आर से, अगर ले को हम लोग आर से प्रदर्शित कर रहे हैं तो क्या सम, क्या प्रदर्श, आर ले को अगर हम लोग आर से दिखा रहे हैं तो वो क्या प्रदर्शित करता है। आपको चार ऑप्शन दे देगा, क्रॉस में बनी ले, सेंटर से संबंधित गोलाई में, सेंटर से त्रिज्या संबंधित लंबवत ले के लिए। तो आप क्या बताएंगे, सेंटर से त्रिज्या संबंधित ले के लिए आर चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। एक हमारा लास्ट में लिख लीजिए एम को, एम से क्या प्रदर्शित करते हैं, अधिक दिशाओं में बनी ले, ठीक है। ये सभी आप लोगों ने लिख लिया होगा। एम क्या होता है, अधिक दिशाओं में बनी ले, ठीक है, अधिक दिशाओं में बनी ले। इससे क्या तात्पर्य है, यानी कि इसमें से कई प्रोसेस का उपयोग किया गया है, यानी कि हम उसमें समांतर भी ले का प्रयोग किया गया है, लंबवत भी प्रयोग किया गया है, क्रॉस भी उपयोग किया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से यानी कि कई अगर ले का उपयोग किया गया है तो उसको हम लोग किससे प्रदर्शित करेंगे, उसको हम लोग एम से प्रदर्शित करेंगे। तो ये था हमारा ले। अब आइए बढ़ते हैं अगले जो तरफ। अगला जो हमारा टॉपिक है उसमें आप एडवांटेज लिखेंगे सरफेस फिनिश का, यानी कि एडवांटेज ऑफ सरफेस फिनिशिंग, ठीक है। तो हेडिंग डाल लीजिए, छोटा सा है, लिख लीजिए नोट्स में, बहुत ज़्यादा ज़रूरी तो नहीं है लेकिन फिर भी आप लिख लीजिए इन सभी चीज़ों को। एडवांटेज ऑफ सरफेस फिनिश।
देखिए एडवांटेज क्या होता है, सिंपल सिंपल जो Surface Finish का एडवांटेज होता है वही हम लोग देखेंगे। घर्षण पहली बात कम होती है। फ्रिक्शन क्या होता है, किसी भी मशीन में दो पार्ट्स के बीच जो होने वाला फ्रिक्शन है, जो घर्षण है, वो कम हो जाता है। अब भैया जब घर्षण कम होगा तो पार्ट्स कम घिसेंगे, मशीन की स्पीड बढ़ जाएगी, मशीन का जीवन काल बढ़ जाएगा और लुब्रिकेंट्स का जो बहाव रहेगा वो फ्री रहेगा। तो ये क्या होता है, ये होता है एडवांटेज ऑफ Surface Finishing। अब बात आती है कि जो Surface Finishing को हम लोग मापते हैं या व्यक्त करते हैं वो किस में व्यक्त करते हैं, तो यहाँ पे ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो दो पद्धतियों में हमको लोग को याद रखना है, एक पहला है ब्रिटिश पद्धति में और दूसरा है मीट्रिक पद्धति में। तो ब्रिटिश पद्धति में इसको किसमें मापते हैं, माइक्रो इंच में, ठीक है। ब्रिटिश पद्धति में इसको किसमें मापते हैं, माइक्रो इंच में। और अगर मीट्रिक प्रणाली की बात करें तो इसको किसमें मापते हैं, माइक्रॉन में, ठीक है। ये प्रश्न आपसे जो है पूछा गया है कि Surface Finish को किसमें मापते हैं, तो Surface Finish को हम लोग किसमें मापते हैं, माइक्रॉन में माप-, मापते हैं। अब बात करें एक माइक्रॉन की, कभी-कभी वैल्यू पूछ लेता है आपसे किसमें, मिलीमीटर में। तो एक माइक्रॉन बराबर कितना होता है, zero point zero zero one millimetre. अगर बात करें सेंटीमीटर की, ये सभी प्रश्न जो है पूछे गए हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। एक माइक्रॉन बराबर कितने मिलीमीटर, तो एक माइक्रॉन बराबर zero point zero zero one millimetre. और बात करें सेंटीमीटर की तो इसमें क्या होगा, एक जीरो और बढ़ जाएगा, zero point zero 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 one centimetre, ठीक है। अब पूछता है एक माइक्रो इंच बराबर कितने इंच, ठीक है। एक यहाँ पे लिख लीजिए, एक माइक्रो इंच बराबर कितने इंच, तो एक माइक्रो इंच बराबर zero point zero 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 one inch, ठीक है। यानी कि पॉइंट के आगे कितना जीरो रहेगा, पॉइंट के आगे इसमें पाँच जीरो रहेगा और इसमें कितना जीरो रहेगा, इसमें दो जीरो रहेगा। एक माइक्रो इंच बराबर कितना होता है, एक माइक्रो इंच बराबर zero point zero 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 one inch, ठीक है। तो अब आइए हम लोग जो अगला टॉपिक है वो है हमारा रफनेस वैल्यू, ठीक है। यानी कि अगला जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, रफनेस वैल्यू। अब देखिए रफनेस वैल्यू है क्या, तो बीआईएस में जैसे किसी भी सतह है तो भैया उसकी रफनेस वैल्यू कितनी है, यानी कि जो उस पर रफनेस है वो कितनी है, वो उसको व्यक्त करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं, उसको व्यक्त करने के लिए हम लोग ग्रेड का उपयोग करते हैं, ठीक है। बीआईएस के द्वारा यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा कुछ ग्रेड बनाए गए हैं कि भैया सतह को चेक किया जाएगा, उसकी रफनेस वैल्यू चेक की जाएगी और उस हिसाब से उसको ग्रेड दे दिया जाएगा कि इसकी रफनेस कितनी है। तो वहाँ पे उस ग्रेड में, ठीक है, ग्रेड का जो मान है, बारह तरीके के टोटल लगभग ग्रेड, ग्रेड होते हैं, तो उस ग्रेड का जो मान है वो आपको याद रखना है, वहाँ से आपसे प्रश्न बनता है, ठीक है। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिए रफनेस वैल्यू, तो यहाँ पे लिख लीजिए रफनेस वैल्यू, ठीक है। बहुत ज़्यादा इसमें मैं डीप में नहीं जा रहा हूँ, जो चीज़ें आपसे प्रश्न पूछा जाता है बस वही मैं आपको जो है यहाँ पे बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो इसमें लिख लीजिए रफनेस वैल्यू में लिख लीजिए बी आई एस, ठीक है, बी आई एस स्टैंडर्ड में, स्टैंडर्ड में आर जेड तथा आर ए, जहाँ पे हम लोग को क्या पढ़ना है, हम लोग को आर ए के बारे में पढ़ना है। बी आई एस स्टैंडर्ड में आर जेड तथा आर ए सूत्रों, सूत्रों के मान, ठीक है, आर जेड तथा आर ए सूत्रों के मान की इकाई को, इकाई को माइक्रॉन में, माइक्रॉन में संबोधित करते हैं, ठीक है, संबोधित करते हैं, ठीक है। यानी कि जो इसकी वैल्यू होगी किसमें होगी, माइक्रॉन में होगी, ठीक है। अब आप हेडिंग डालेंगे Surface Finish के ग्रेड, Surface Finish के ग्रेड, ठीक है। अगला जो आपका हेडिंग है वो क्या है, यानी कि ये किससे संबंधित है, आर ए से संबंधित है, रफनेस वैल्यू से ही संबंधित है। अगला जो हेडिंग है उसमें क्या डालेंगे, Surface Finish की ग्रेड। यहाँ पे लिखिए बी आई एस के अनुसार, बी आई एस के अनुसार, ठीक है, यानी कि bureau of Indian, Indian standard के अनुसार आर ए सूत्र के, आर ए सूत्र के मान के अनुसार, ठीक है, यानी कि रफनेस वैल्यू के अनुसार कितने ग्रेड बताए गए हैं, Surface Finish के बारह स्टैंडर्ड ग्रेड होते हैं। Surface Finish के, Surface Finish के बारह स्टैंडर्ड ग्रेड होते हैं और इन्हीं ग्रेड की जो मान होती है, इन्हीं जो ग्रेड का मान होता है वो कितना होता है वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये पहली बात याद रखनी है कि जो Surface Finish का ग्रेड है बी आई एस के अनुसार कितने हैं, बारह, और इन्हीं बारह का जो मान है वो आपको बीच बीच में पूछ लेता है कि एन नाइन एन एट का मान बताइए, तो उस मान को आपको लिखना है। तो उसके लिए आप क्या करिए, उसके लिए आप एक टेबल बनाइए, ठीक है। तो एक टेबल मैं बनाता हूँ, उसमें सभी वैल्यूज़ को क्या करते हैं हम लोग लिखते जाते हैं, ठीक है।
ठीक है, कुछ ऐसा टेबल जो है आपको बनाना है। यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, रफनेस ग्रेड नंबर, ठीक है, रफनेस ग्रेड नंबर, ये इधर डायरेक्शन में होगा, ठीक है। इसमें आप क्या लिखेंगे, आर ए का मान, ठीक है, आर ए का मान, आर ए का मान ये इधर दिखाया जाएगा, ठीक है, ये नीचे नहीं है, ये आर ए का मान इधर दिखाया जाएगा। रफनेस का जो ग्रेड का नंबर है वो इधर दिखाया जाएगा, तो थोड़ा सा कंफ्यूज आपको नहीं होना है। नीचे आप क्या लिखेंगे, यहाँ पे ये जो माइक्रोमीटर में दिखाया जाएगा, जो आर ए का मान है वो माइक्रोमीटर में दिखाया जाएगा, और नीचे आप क्या लिखेंगे, प्रतीक, ठीक है। तो अब आप जल्दी जल्दी लिखते जाइए, एन वन, एन टू और एन थ्री। पहले में क्या लिखेंगे, N one, N two, N three, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, एन फोर, एन फाइव और एन सिक्स। यहाँ पे लिखेंगे एन सेवन, एन एट और एन नाइन, फिर एन टेन, एन इलेवन और एन ट्वेल्व, ठीक है। अब इन सभी की वैल्यूज जो है आप लिखते जाइए। इसकी जो वैल्यू होगी क्या होगी, zero point zero two five, ठीक है। एन टू की कितनी होगी, zero point zero five. N three की कितनी होगी, मैं यहाँ पे नीचे लिख दे रहा हूँ जीरो पॉइंट वन। और ये सभी वैल्यूज़ किसमें हैं, सभी वैल्यूज़ हैं माइक्रोमीटर में। अगला लिखिए zero point two, zero point four और जीरो पॉइंट एट, ठीक है। इसके आगे का लिखिए one point six, three point two और एन नाइन का लिखिए सिक्स पॉइंट थ्री। आगे लिखिए बारह दशमलव पाँच, पच्चीस और पचास, ठीक है। अब आप सिंबल्स देखिए, सिंबल्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसके लिए आपको फिर से अगला जो है पॉइंट लिखना पड़ेगा। यहाँ पे कितने ट्रायंगल हैं, चार ट्रायंगल, ठीक है। यहाँ पे कितने ट्रायंगल हैं, यहाँ पे तीन ट्रायंगल। यहाँ पे कितने ट्रायंगल हैं, यहाँ पे दो ट्रायंगल और यहाँ पे एक ट्रायंगल, ठीक है। अभी इस यानी कि जो उल्टे त्रिभुज बने हुए हैं इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब मैं आपको अभी समझाऊंगा, ठीक है। तो आपको ये टेबल याद रखना है। ये वाला जो प्रश्न है पूछा गया है कि आर ए के मान के अनुसार एन नाइन ग्रेड का जो मान होगा वो कितना होगा, तो वहाँ पे था जो आंसर वो कितना था, सिक्स पॉइंट थ्री। तो अगर ये प्रश्न पूछा गया है तो आपके जो ये बारह ग्रेड हैं इसमें से भी कोई प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो आप एक बार अगर टेबल बनाए रहेंगे ना तो वहाँ पे जो ऑप्शन आपको दिए रहते हैं वो बहुत पास-पास नहीं रहते, यानी कि थोड़े दूर-दूर रहेंगे। तो आपको अगर एक बार टेबल आपका बना है तो आप वहाँ पे गेस कर लेंगे कि इसमें से कौन सा जो है इस ग्रेड का मान होगा, ठीक है। यानी कि अगर कोई ग्रेड आपको देगा तो आप उसका जो है मान आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। और ये क्या है, ये है उसका जो है प्रतीक, ठीक है। अब आइए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो इसका आप टेबल बना सकते हैं, नहीं तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, बाद में आप इस टेबल को बना लीजिएगा, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं कि ये जो ट्रायंगल्स होते हैं ये हमें क्या बताते हैं, ठीक है। यानी कि जो चार त्रिभुज है, ये तीन त्रिभुज है, दो त्रिभुज है, ये सब हमको क्या बताएंगे। तो ये बताते हैं कि कोई भी सतह कितनी फिनिश है, ठीक है। यानी कि अगर कोई सतह है तो उसकी फिनिशिंग कितनी है, ये जो ट्रायंगल्स है हमें वही बताते हैं। तो यहाँ पे हेडिंग डाल लीजिए Surface Finish का चिन्ह, Surface Finish का चिन्ह, और इधर आप क्या लिखेंगे, इधर आप लिखेंगे प्रयोग, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखिए ऐसा सरफेस चिन्ह बना है, ठीक है, पहला अगर आप लिख लीजिए, यहाँ पे अगर ऐसा सरफेस चिन्ह बना है तो इसका मतलब क्या है कि जो सतह है वो कैसी है, बिना मशीनिंग की सतह है, बिना मशीनिंग की सतह है, ठीक है। अगला देखिए दूसरा क्या है, एक त्रिभुज बना है। दूसरा क्या है, अगर एक त्रिभुज बना है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है साधारण मशीनिंग सतह। इसका मतलब क्या है, साधारण मशीनिंग सतह, ठीक है। अब देखिए तीसरा में क्या है, दो त्रिभुज अगर हमारे पास है, ठीक है, यानी कि अगर इस तरह का सिंबल बना है दो त्रिभुज का, तो ये क्या होती है, ग्राइंडिंग क्रिया की सतह, ग्राइंडिंग क्रिया की सतह, ठीक है। चौथा देखिए तीन त्रिभुज अगर हमारे पास है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा स्मूथ ग्राइंडिंग, ठीक है, या इसे हम लोग क्या बोलेंगे, फाइन ग्राइंडिंग सतह, फाइन ग्राइंडिंग सतह, ठीक है। और पांचवा जो है, यहाँ पे अगर चार त्रिभुज बना है इस तरीके से, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, lapping and honing, lapping and honing की सतह, ठीक है, अब देखिए कोई भी इंडस्ट्री होती है तो वहाँ पे जो फिनिशिंग करने वाला यानी कि ऑपरेटर रहता है, उसको जब हम कोई भी जॉब देंगे तो उसके पहले उसका क्या दिया जाता है, ड्राइंग दिया जाता है कि कौन सा इस पे ऑपरेशन करना है, किस दर्जे की इस पे फिनिशिंग हमको चाहिए, तो उसी हिसाब से वो फिनिशिंग जो है करता है। अगर मान लीजिए जो हमने उसको ड्राइंग दिया, पेपर वर्क दिया, उस पर क्या बना है, तीन ट्रायंगल बना हुआ है, तो वो समझ जाएगा कि इस पे हमको क्या करनी है, फाइन ग्राइंडिंग करनी है, यानी कि इसकी रिक्वायरमेंट कैसी है जो जॉब की, ये फाइन ग्राइंडिंग की है। अगर उस पर क्या बना है, चार ट्रायंगल बना हुआ है, तो वो समझ जाएगा कि इस पे जो फिनिशिंग ऑपरेशन होना है वो कैसा होना है, वो होना है लैपिंग एंड हॉर्निंग, यानी कि इस पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से प्रश्न बनता है कि तीन ट्रायंगल आपको दे देगा कि सरफेस फिनिशिंग में, सतह परिष्करण में अगर तीन त्रिभुज या ऐसे ये बना के दे देगा, ये क्या प्रदर्शित करता है, तो आपको ऑप्शन दे देगा बिना मशीनिंग की सतह, साधारण मशीनिंग की सतह, ग्राइंडिंग क्रिया की सतह या फाइन ग्राइंडिंग की सतह। तो अगर तीन त्रिभुज बनाए तो आप क्या बताएंगे, फाइन ग्राइंडिंग की सतह। ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है जितने तरह के बन सकते हैं। दूसरा आपको पूछेगा कि निम्न में से कौन सबसे अधिक फिनिशिंग को प्रदर्शित करता है या उच्च फिनिशिंग को प्रदर्शित करता है, तो वहां पे आपको ये चार ऑप्शन दे देगा, एक ट्रायंगल, दो ट्रायंगल, तीन ट्रायंगल, चार ट्रायंगल। तो आप क्या बताएंगे, कौन सबसे अधिक फिनिशिंग को प्रदर्शित कर रहा है, कौन प्रदर्शित कर रहा है, तो भैया ये जो चौथा ऑप्शन है, यानी कि अब भाई इस पे लैपिंग एंड हॉर्निंग अब क्रिया हो रही थी, इसका मतलब सबसे अच्छी फिनिशिंग किसकी होगी, सबसे अच्छी फिनिशिंग इसकी होगी। तो उच्च फिनिशिंग को कौन प्रदर्शित कर रहा है, उच्च फिनिशिंग को प्रदर्शित कर रहा है चार ट्रायंगल। ठीक है, तो यहाँ से जो है ऐसे प्रश्न आपसे बनते हैं। अब ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब आइए जो सबसे महत्वपूर्ण जो टॉपिक है हमारे इस चैप्टर का, वो हम लोग पढ़ते हैं कि ड्राइंग में सरफेस फिनिश को किन चिन्हों द्वारा प्रकट करते हैं। तो आप हेडिंग डाल दीजिए ड्राइंग में जो अभी मैंने ये बताया ना कि ड्राइंग है, ठीक है, तो इसी तरीके से और से और बहुत चिन्ह प्रयोग होते हैं सरफेस फिनिश को व्यक्त करने के लिए, तो उन चिन्हों से बहुत ही ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। आप लोग कहीं भी किसी भी क्वेश्चन बैंक उठा के देख लीजिएगा, यहाँ से जो है फिनिश के यानी सरफेस फिनिशिंग के जो चिन्ह हैं वहाँ से आपके बहुत ही ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ पे आप हेडिंग क्या डालेंगे, हेडिंग डालेंगे आप ड्राइंग में, ड्राइंग में सरफेस फिनिश, को प्रदर्शित करने वाले चिन्ह, प्रदर्शित करने वाले चिन्ह। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको इंपॉर्टेंट लगा के लिख भी लीजिएगा, क्योंकि Surface Finish से जो सबसे ज़्यादा प्रश्न बनते हैं वो यहीं से बनते हैं। तो सबसे पहले देखिए आप समझिए, Surface Finish को हम लोग किसी न किसी ट्रायंगल द्वारा दिखाते हैं। जैसे मैंने अभी आपको त्रिभुज यानी कि जो ट्रायंगल बनाया था, त्रिभुज बनाया था, उसी के द्वारा Surface Finish को व्यक्त किया जाता है। सिंपल देखिए, सबसे पहला ट्रायंगल देखिए कुछ इस तरीके से होता है। ठीक है, यानी कि जो Surface Finish को साइन है, मेन साइन यही होता है, बेसिक जो साइन होता है ये यही होता है। इसी में हम लोग फेरबदल करके तरह तरह की चीज़ें करते हैं। तो अब देखिए ये जो ट्रायंगल बना होता है ये होता है 60 डिग्री का। अब देखिए ये टोटल जो है 180 होता है, तो ये जो तीनों रहेंगे कितने रहेंगे, 60 60 60 रहेंगे। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है। दूसरी बात यह है कि जो इस भुजा की हाइट रहेगी, मान लीजिए इसकी हाइट क्या है, एच है, तो जो ये अगली भुजा है इसकी हाइट कितनी होगी, इसकी हाइट होगी थ्री एच। क्योंकि हम लोग ड्राइंग की बात कर रहे हैं तो ड्राइंग की बात करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, नाप तोल के इसमें बात करेंगे, सभी जो क्राइटेरिया है उसको लेके चलेंगे। तो इस चिन्ह द्वारा, यानी कि बेसिक चिन्ह हमारा क्या है, बेसिक चिन्ह है हमारा ये, ठीक है। अभी इसको आगे हम लोग इम्प्रूवमेंट करते करते पढ़ते जाएँगे कि भैया क्या क्या हम लोग इसमें इम्प्रूवमेंट करते हैं, ठीक है। तो बेसिक चिन्ह हमारा क्या है, बेसिक चिन्ह हमारा यही है, जो Surface Finish है उसको ऐसे व्यक्त करते हैं, ठीक है। अब आइए, अब आ गया दूसरा चिन्ह, यही चिन्ह है और ये क्या है, ये जो सतह है वो हमको प्रदर्शित करती है, यानी कि जिस सतह पर ये ऑपरेशन करना है, ये जो लाइन है ये उसी सतह को जो है हमारे व्यक्त करती है। मतलब आप समझ रहे हैं कि नहीं। जैसे मान लीजिए कोई इस तरह का हमारा मशीन पार्ट है, कोई इस तरीके का हमारा मशीन पार्ट है, हमने क्या किया, इस पे यहाँ पे ऐसे ऐसे करके और ये वाला सिंबल बना दिया, यानी कि इस सतह पर हमको ये वाला ऑपरेशन चाहिए, इस सतह पर नहीं चाहिए तो वहाँ सिंबल नहीं बनाएँगे। तो इस तरीके से जो है कुछ व्यक्त करते हैं। तो ये था पहला बेसिक। दूसरा जो है ये समझिए, दूसरा यही है, इस तरीके की हमारी सरफेस है और उस पर कुछ इस तरीके का चिन्ह बना हुआ है, यानी कि सिंपल यही वाला जो है चिन्ह बना हुआ है। तो ये चिन्ह हमें क्या बताता है, यानी कि जो ये चिन्ह बना हुआ है अगर किसी सतह पर, तो वो चिन्ह जो है, ये चिन्ह हमें क्या प्रदर्शित करता है, ये आपसे प्रश्न पूछता है, ठीक है। तो ये चिन्ह हमें बताता है कि आप कोई भी ऑपरेशन करके, कोई भी ऑपरेशन करके प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं, प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं। ठीक है, अब आप बात को समझ गए कि नहीं? यानी कि किसी भी वर्कर को ध्यान से समझिएगा, किसी भी वर्कर को कोई जॉब दिया गया और उस पर ये सिंबल बना दिया गया, डायमेंशन वगैरह सब लिख दी गई, इसका मतलब उसको छूट मिल गई कि भाई तुमको इसका मशीनिंग करना है, तुम चाहे टर्निंग करो, तुम, तुम चाहे फाइलिंग करो, तुम, तुम चाहे मिलिंग करो, कोई भी ऑपरेशन करो, लेकिन हमको ये प्रोडक्ट तैयार चाहिए। कोई भी मशीनिंग ऑपरेशन करो, लेकिन हमको ये प्रोडक्ट तैयार चाहिए। तो उसके लिए कैसा सिंबल बनाया जाएगा? ये सिंबल बनाया जाएगा। तीसरा देखिए क्या है, तीसरा सिंबल है कुछ ऐसा, ठीक है, यानी कि ऐसा ही है, लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया गया, एक लाइन खींच दिया गया। तो ये सिंबल हमें क्या बताता है कि जो प्रोडक्ट आपको तैयार करना है, यानी कि अब देखिए, अब यहाँ पे कंडीशन हो गई कि भैया आपको मशीनिंग ऑपरेशन करना है, आप प्रोडक्ट तैयार करिए, लेकिन उसमें मेटल का रिमूवल होना आवश्यक है। यानी कि आप यहाँ पे लिखिए, जो भी प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं उसमें मेटल का रिमूवल होना, यानी कि मेटल को हटाना, चाहे वो टर्निंग हो, चाहे फाइलिंग हो, चाहे ग्राइंडिंग हो, वो आवश्यक है। जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं उसमें मेटल का रिमूवल होना क्या है, आवश्यक है। ठीक है, ये चीज जो है आप समझिए। अब देखिए अगला जो है चौथा, देखिए चौथा क्या है, चौथा सिंबल देखिए। ये सभी जो सिंबल है बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अभी लास्ट में मैं आपको एक निचोड़ बताऊंगा इन सभी सिंबल्स का, जो प्रश्न जो है आपसे पूछा जाता है। प्रश्न आपसे ऐसे पूछेगा कि ये सिंबल क्या प्रदर्शित करता है, तो आपको बताना है कि आप कोई भी ऑपरेशन कर सकते हैं, किसी भी ऑपरेशन से कोई भी प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं। ये वाला सिंबल क्या बताता है कि प्रोडक्ट आप तैयार तो कर सकते हैं, लेकिन उसमें जो भी आप ऑपरेशन करेंगे उसमें मेटल को हटाना आवश्यक है। ठीक है, अगला सिंबल देखिए, अगला सिंबल क्या है, कुछ इस तरीके का। ठीक है, अगला सिंबल क्या है, Surface फिनिशिंग का कुछ इस तरीके से है। ये सिंबल हमें क्या बताता है कि हमें प्रोडक्ट तो तैयार करना है भैया, लेकिन मेटल का रिमूवल किसी भी कीमत पर नहीं होना चाहिए, यानी कि उस पे हम मेटल को नहीं हटा सकते हैं। यानी कि यहाँ पे देखिए, हमें प्रोडक्ट तो तैयार करना है, प्रोडक्ट तो तैयार करना है, लेकिन हम उसमें से उसमें से मेटल का रिमूवल रिमूवल नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप उस पर भैया चाहे फोर्जिंग करें चाहे प्रेसिंग करें, लेकिन मेटल उसमें से आपको नहीं हटाना है। यानी कि जो भी प्रोडक्ट आपको तैयार करना है वो बिना मेटल को हटाए तैयार करना है, अगर ऐसा सिंबल बना हुआ है तो। तो यहाँ पे प्रश्न जो है सबसे पूछे जाते हैं। अब देखिए पांचवा क्या है, पांचवा जो सिंबल है वो कुछ कुछ इस तरीके का है, यहाँ भी नीचे जो है ऐसा रहेगा। पांचवा जो सिंबल है वो कुछ इस तरीके का है, ठीक है, ऐसा सिंबल है। और यहाँ पे हमने क्या कर दिया, यहाँ पे हमने एक ऐसे लाइन खींच दिया और यहाँ पे क्या लिख दिया, टर्निंग, ठीक है। अब इसका क्या मतलब हुआ, अब देखिए ये वाला जो सिंबल था अभी मैंने आपको पीछे बताया था कि क्या कर सकते हैं, मशीनिंग जो है मेटल रिमूवल क्या करना है, मेटल रिमूवल आवश्यक है, कोई भी ऑपरेशन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया, हमको स्पेसिफाई कर दिया कि भैया तुमको मेटल का रिमूवल करना है, लेकिन किस ऑपरेशन के द्वारा करना है, टर्निंग के द्वारा। अगर यहाँ पे मैं लिख दूँ फाइलिंग, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दूँ क्या, फाइलिंग, ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो लिखा रहेगा वो हमें क्या बताता है, वो हमें प्रोडक्शन का मेथड यानी कि उत्पादन का मेथड बताता है। अगला देखिए चिन्ह में क्या हो सकता है, छठवां देखिए, अगला देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको वैल्यूज दी जा सकती हैं, ठीक है। मान लीजिए कोई सिंबल है तो यहाँ पे आपको क्या लिखा रहेगा, यहाँ पे लिखा रहेगा एन नाइन या एन सेवन, ठीक है, या क्या लिखा हो सकता है six point three one point six, ठीक है। अभी मैंने आपको क्या बताया कि ये जो क्या है ग्रेड है, रफनेस का ग्रेड है। अगर ऐसा आपको यहाँ पे लिख दिया, यानी कि ये ऊपर रहेगा, इसके ऊपर रहेगा थोड़ा सा एन नाइन और एन सेवन, इसका मतलब भैया जो भी आप फिनिशिंग ऑपरेशन कर रहे हैं उसकी जो वैल्यू का ग्रेड है वो इसके इसके बीच में ग्रेड होना चाहिए या इसके इसके बीच में वैल्यू होनी चाहिए, क्योंकि एन नाइन की वैल्यू क्या होती है सिक्स पॉइंट थ्री, एन सेवन की वैल्यू क्या होती है वन पॉइंट सिक्स माइक्रोमीटर। इसका मतलब इतनी इतने और इतने के बीच हमको क्या चाहिए, इस सतह की फिनिश चाहिए। तो ऐसे अगर लिखा हुआ है तो यानी कि ये क्या क्या प्रदर्शित करता है, रफनेस वैल्यू को प्रदर्शित करता है या रफनेस का जो ग्रेड है उसको प्रदर्शित करता है।
अब आइए देखते हैं एक फाइनल फिगर, ठीक है, एक फाइनल फिगर हम लोग जो है देखते हैं और ये फिगर जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा प्रश्न जो है यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे हेडिंग डाल सकते हैं ड्राइंग में, यहाँ पे हेडिंग डालिए ड्राइंग में, ठीक है। क्या करते हैं, सरफेस की रचना को, सरफेस की रचना को निम्न चित्र द्वारा, सरफेस की रचना को निम्न चित्र द्वारा दर्शाया जाता है, निम्न चित्र द्वारा दर्शाया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से इस फिगर को ध्यान से देखिएगा जो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके का फिगर बना हुआ है और यहाँ पे कभी सभी जो है वैल्यूज लिख दी हैं, ए हो गया, ई हो गया, डी हो गया, ठीक है, बी हो गया, अगला क्या हो गया, सी और एफ ब्रैकेट में। बहुत ध्यान से इस फिगर को समझिएगा, यहाँ पे सभी वैल्यूज लिखी हैं A B C D E. अब आपसे पूछता है कि ए क्या प्रदर्शित करता है, ठीक है। आपको ऐसे एक फिगर दे देगा और कहेगा भैया बताइए इसमें ए क्या प्रदर्शित करता है। तो ए मैंने आपको पहले भी बताया कि रफनेस वैल्यू, रफनेस वैल्यू या रफनेस ग्रेड। मैंने अभी आपको एक फिगर ऐसे बना के दिखाया था और यहाँ पे मैंने लिखा था रफनेस ग्रेड। तो ए क्या पर, ए क्या प्रदर्शित करता है, रफनेस वैल्यू या रफनेस ग्रेड को प्रदर्शित करता है। अगला जो है, अगला है ई। ई क्या प्रदर्शित करता है, यानी कि ये वाला जो है ये क्या प्रदर्शित करता है, ये हो गया मशीनिंग अलाउंस, ठीक है। अब देखिए आप किसी भी सतह की फिनिशिंग करेंगे तो उस पर कोई ना कोई मशीनिंग ऑपरेशन करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा रहेगा, यहाँ पे लिखा रहेगा मशीनिंग अलाउंस कि भैया इस प्रोडक्ट में मशीनिंग अलाउंस इतना दिया गया है, इतना ही मशीनिंग करना, नहीं तो हमारा पार्ट जो है ख़राब हो जाएगा। पता चला मशीनिंग अलाउंस नहीं लिखा है तो किस साइज का उस पार्ट को बनाना है उस वर्कर को या उस ऑपरेटर को पता ही नहीं चल पाएगा। और यहाँ पे जब मशीनिंग ऑपरेशन लिखा रहेगा तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ भैया इतनी सतह ही हटानी है, अगर उससे ज़्यादा हटा देंगे तो हमारा पार्ट छोटा हो जाएगा और हमारा पार्ट खराब हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखा रहता है, मशीनिंग अलाउंस। डी क्या दिखाता है, direction of lay, direction of lay, ठीक है। अब मैंने अभी आपको ले समझाया था ना, कि जिस दिशा में मशीनिंग की जाती है वही हमारी क्या कहलाती है, ले कहलाती है। तो यहाँ पे फिगर में दिया रहेगा कि भैया आपको इस पार्ट की जो मशीनिंग करनी है वो कैसे करनी है। और डी की जगह पे क्या लिखा रहेगा, डी की जगह पे वही सिंबल्स लिखे रहेंगे, ऐसे ये वाले जो सिंबल्स हैं, ये हो गया आर हो गया, सी हो गया, तो उस जो वर्कर है वो समझ जाएगा कि आर का मतलब क्या है, सी का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है। तो उसी डायरेक्शन में वो क्या करेगा, उसी डायरेक्शन में वो मशीनिंग करेगा। बात करते हैं बी। बी क्या प्रदर्शित करता है, तो बी प्रदर्शित करता है प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। बी क्या प्रदर्शित करता है, प्रोडक्शन मेथड, यानी कि बी की जगह पे क्या लिखा रहेगा, टर्निंग, फाइलिंग, मिलिंग, सैंडिंग, यानी कि किस प्रक्रिया द्वारा आपको उस जॉब की मशीनिंग करनी है वहां पे ये लिखा रहेगा। सी क्या है, सी हमारा है सैंपल लेंथ, ठीक है। सी क्या है, सैंपल लेंथ, ठीक है। सी क्या है, सैंपल लेंथ। अब देखिए सैंपल लेंथ क्या होती है, तो यहाँ पे आप इसको लिख भी लीजिए क्योंकि बहुत लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा। जॉब की जितनी लंबाई में, जॉब की जितनी लंबाई में सतह के, सतह के ऊंचे नीचे स्थानों को, ऊंचे नीचे स्थानों को चेक किया जाता है, ऊंचे नीचे स्थानों को क्या किया जाता है, चेक किया जाता है, वही क्या कहलाती है, सैंपल लेंथ कहलाती है। अब भैया 10 मीटर हमारा लंबा शाफ्ट है, 10 मीटर का तो बहरहाल शाफ्ट बनता ही नहीं है, 5 मीटर लंबा शाफ्ट है, तो क्या वो अगर उसकी सरफेस फिनिशिंग चेक करेगा तो क्या पूरे 5 मीटर लंबी शाफ्ट की चेक करेगा? नहीं, एक निश्चित लंबाई थी, एक निश्चित दूरी तक क्या कर लेगा, चेक कर लेगा और बता देगा कि इस पूरे शाफ्ट की जो फिनिशिंग है या रफनेस जो वैल्यू है वो कितनी है। तो जितनी दूरी तक, यानी कि कोई भी हमारे पास जॉब है, जितनी दूरी तक उस पर चेक किया जाएगा वही हमारी क्या कहलाती है, वही हमारी कहलाती है सरफेस सैंपल लेंथ। और एफ क्या है, अदर रफनेस वैल्यू। एफ आप यहाँ पे लिख लीजिए, एफ आपको यहाँ पे दिख रहा है, एफ, एफ इक्वल टू क्या लिख लेंगे, अदर रफनेस वैल्यू, अदर रफनेस वैल्यू, यानी कि अगर और कोई वैल्यू है Surface Finish से रिलेटेड तो उसको हम लोग क्या करते हैं, ब्रैकेट में लिख देते हैं। ठीक है, अब आपसे प्रश्न कैसे पूछता है यहाँ से समझिए। ठीक है, यहाँ से समझिए प्रश्न कैसे पूछता है। ऐसे अगर आपको एक फिगर दे देगा और पूछेगा कि डी क्या प्रदर्शित करता है, यानी एक फिगर ऐसे दे देगा, कहेगा इस चित्र में डी क्या प्रदर्शित करता है, तो आप क्या बताएंगे, डी डायरेक्शन ऑफ ले प्रदर्शित करता है। बी क्या प्रदर्शित करता है, बी का प्रदर्शित करता है प्रोडक्शन मेथड। ई क्या प्रदर्शित करता है, मशीनिंग अलाउंस। ए क्या प्रदर्शित करता है, रफनेस वैल्यू है, रफनेस ग्रेड। सी क्या प्रदर्शित करता है, सैंपल लेंथ। और एफ क्या करता है, अदर रफनेस वैल्यू। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है या प्रश्न पूछेगा। ठीक है, इस फिगर को मैं इरेज कर रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट इस पूरे जो है बोर्ड का ले सकते हैं। ठीक है, ठीक है, या तो देखिए प्रश्न कैसे पूछेगा, प्रश्न ऐसे पूछेगा, क्वेश्चन देखिए मैं लिख रहा हूं, निम्न में से, निम्न में से कौन direction of lay, direction of lay प्रदर्शित करता है, डायरेक्शन ऑफ ले प्रदर्शित करता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पे चार फिगर इस तरीके से बना देगा। ठीक है, मैं थोड़ा छोटा छोटा बना रहा हूँ। ठीक है, निम्न में से कौन डायरेक्शन ऑफ ले प्रदर्शित करता है, यहाँ पे लिख दिया ए, कुछ भी लिख सकता है, यहाँ पे लिख दिया ई, यहाँ पे लिख दिया डी और यहाँ पे लिख दिया बी। ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से लिख दिया। तो अब देखिए इसमें डायरेक्शन ऑफ ले कौन प्रदर्शित कर रहा है। ठीक है, यानी कि जो ले का डायरेक्शन है वो कौन प्रदर्शित कर रहा है। तो ले का डायरेक्शन मैंने आपको अभी एक फिगर जो बनाया था उसमें कहाँ लिखा था, यहाँ पे लिखा था, यहाँ पे लिखा था डायरेक्शन ऑफ ले। तो देखिए यहाँ पे कौन सा वर्ड जो है, इस वाला देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना डायरेक्शन ऑफ ले, यानी कि जो डायरेक्शन ऑफ ले को हम जो प्रदर्शित करेंगे उसमें कहाँ लिखा रहेगा लेटर, यहाँ पे लिखा रहेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब इसी प्रश्न को मैं चेंज कर दूं। ठीक है, प्रश्न देखिए जितने प्रश्न बने हैं सब यहीं से बने। प्रश्न आपसे पूछेगा तो निम्न में से कौन प्रोडक्शन मेथड Surface Finishing में प्रोडक्शन मेथड यानी कि उत्पादन विधि को प्रदर्शित करता है। ठीक है, प्रोडक्शन यानी कि उत्पादन विधि, निम्न में से कौन उत्पादन विधि को प्रदर्शित करता है? तो अब देखिए उत्पादन विधि कहाँ लिखा जाता है, तो जो ये लाइन होती है इसके ऊपर हम लोग क्या लिखते हैं, प्रोडक्शन मेथड। तो अब कौन सा इसमें फिगर सही हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसमें ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि ये चित्र हमारा क्या प्रदर्शित करता है, प्रोडक्शन मेथड को प्रदर्शित करता है। इसी तरीके से मैं आपको चेंज कर दूं, निम्न में से कौन मशीनिंग अलाउंस को प्रदर्शित करता है, मशीनिंग अलाउंस को प्रदर्शित करता है। तो मशीनिंग अलाउंस कहाँ लिखा जाता है भैया? तो जो ये वाला ट्रायंगल होता है आपको पता है यहाँ पे कहीं लिखा जाता है। तो देखिए कौन से चित्र में यहाँ पे वैल्यू लिखी गई है, यहाँ पे लिखी गई है, तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी तरीके से मैं आपसे पूछूं कि निम्न में से कौन सा चित्र रफनेस, रफनेस वैल्यू या रफनेस ग्रेड को प्रदर्शित करता है, तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी तरीके से मैं आपसे पूछूं कि निम्नलिखित में से कौन सा चित्र सैंपल लंबाई को प्रदर्शित करता है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं, और जो प्रश्न ज़्यादा सबसे बनते हैं वो यहीं से बनते हैं। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि यहाँ से इस चैप्टर से किस तरीके से प्रश्न बन सकते हैं और कैसे प्रश्न बनते हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ प्रश्न मैंने है भी लिखे हुए भी हैं, लेकिन यही प्रश्न है जितने मैंने बताए हैं आपको सब यहीं से प्रश्न है। जैसे आपसे प्रश्न पूछा गया नीचे दर्शाए गए सरफेस रफनेस चिन्हों में से कौन सबसे अधिक Surface Finish को दर्शाता है, तो यही और ट्रायंगल वाला क्वेश्चन है। चार ट्रायंगल दर्शाएगा, तीन ट्रायंगल दर्शाएगा कि दो ट्रायंगल दर्शाएगा कि एक दर्शाएगा। तो सबसे अधिक Surface Finish को कौन दर्शाता है, जो एक चार ट्रायंगल वाला होता है वो दर्शाता है। और बाकी जो प्रश्न है वो आपके मैक्सिमम यहीं से बनते हैं। ग्रेड की वैल्यू से प्रश्न बनते हैं, ग्रेड की वैल्यू क्या होती है यहाँ से इन चित्रों से प्रश्न बनते हैं। बाकी किसमें मेजर करते हैं सरफेस, जो है सरफेस फिनिशिंग को, तो माइक्रॉन में मेजर करते हैं, ये भी प्रश्न पूछा गया है। टर्म से प्रश्न पूछा गया कि वेवीनेस किसे कहते हैं, जो सतह में ऊंचे नीचे स्थान होते हैं उनको क्या कहते हैं, तो उनको मैंने बताया हिल्स एंड वैलीज कहते हैं। फ्लाज क्या होता है ये मैंने आपको बताया, ले क्या होता है ये मैंने बताया। सिंबल्स होते हैं जो मैंने आपको ले के बताए कि सी सिंबल क्या प्रदर्शित करता है, आपसे ऐसे प्रश्न पूछेगा तो ले क्या होती है। मतलब जितनी भी चीज़ें हो सकती थी यहाँ से, यानी जितने भी प्रश्न यहाँ से बन सकते थे वो मैंने आपको कराने का प्रयास किया। अब आपको करना है एक काम कि अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक कर देना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना है कि भैया fitter theory का फुल course चल रहा है, अभी भी टाइम है, अभी उनतालीसवां लेक्चर है, अभी दस पंद्रह लेक्चर बीस लेक्चर हमारे और होने हैं, तो अभी भी टाइम है, ज्वाइन कर लो और किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। और लास्ट में चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो आगे अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए, आपकी कोई क्लास मिस ना हो। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नया टॉपिक जो है वो हमारा लैपिंग एंड हॉर्निंग है, Surface finishing पढ़ लिया। अब Surface Finishing का जो प्रोसेस है उसमें हम लोग लैपिंग एंड हॉर्निंग को पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर, यानी कि वो हमारा क्या है, अलग चैप्टर है, ठीक है। आज हमारा चैप्टर था चैप्टर नंबर 16, यानी कि नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग 17वां चैप्टर जो है शुरू करेंगे लैपिंग एंड हॉर्निंग का। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।